Ram Ram, जय हिंद। स्वागत है एक बार फिर से आपका Hind defence Academy पे। तो आज का वीडियो है अपना जो leg pain के बारे में काफ़ी ज़्यादा मेरे पास कमेंट आ रहे थे, उसके ऊपर है, डिटेल में बात करेंगे। और पहले हम बता दें कि इस वीडियो के अंदर जितनी भी हम एक्सरसाइज है, जितने भी मूवमेंट्स बताएंगे, मोबिलिटी बताएंगे, वो सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे मेरी वीडियोस के, ठीक है। और जो भी प्रोडक्ट हम यूज़ करने के लिए बताएंगे उसके भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि पैरों में दर्द होता क्यों है, पहले वो समझेंगे, उसके बाद हम आपको बताएंगे कि तरीके कैसे कैसे आप ये दर्द सही कर सकते हो और 100% आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। इसके पहले बस एक ही काम करना है, इस हिसाब पे भैया आ जाओ, फॉलो कर लो अगर मन हो तो, और वहाँ पे अपन बातचीत करेंगे, ठीक है। चलो हम बात करेंगे यहाँ पे, सबसे पहला बात आता है Ankle pain की, ठीक है। Ankle pain की दिख रहा है ना सब कुछ, एक मिनट, हाँ अब सही है, ठीक है। हम यहाँ पे सबसे पहले बात कर रहे हैं Ankle pain की। देखो क्या होता है कि जब आप running कर रहे हो तो आप हर एक स्टेप के साथ अपने पैर पे प्रेशर डाल रहे हो, चाहे वो आपका नी हो, चाहे वो आपका सिन बोन हो, काफ मसल हो, या हो आपका एंकल। आप एक हर एक पार्ट में एक दबाव डाल रहे हो, तो कहीं ना कहीं एक भी स्टेप अगर गलत पड़ गया तो अपन दिक्कत झेलनी पड़ेगी, ठीक है। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो हम सही कर सकते हैं, पहले हम समझ लेते हैं Ankle pain में क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं। सबसे पहला जो होता है, देखो दो तरीके का होता है, स्ट्रेन स्प्रेन, ठीक है। पहले या तो हो सकता है आपको हल्का हल्का दर्द महसूस हो, उसके बाद हमारे पैरों में क्या होती है, स्वेलिंग आना स्टार्ट हो जाती है। एंकल की जो पैर होता है एंकल, उस जगह पे आपकी स्वेलिंग आना स्टार्ट हो जाती है। उसके बाद एक कंडीशन है ये आ जाती है कि हम पैर तक नहीं रख पाते हैं और कुछ भी एक्टिविटी नहीं कर पाते हैं, कि मतलब हमारे पैर रखने में भी दर्द होता है, ठीक है। तो ये तो हो गए एंकल के लिए। अब हम यहाँ पे बात करेंगे Shin Pain क्यों होता है, ठीक है। Shin Pain जब होता है तब क्या होता है, सिन बोन, पहली बात तो सिन बोन जो आपकी बोन होती है वो पेन होने लगती है या सोरनेस आ जाती है उसमें, ऐसा लगता है कि पैर भर गया है, ऐसा लगता नहीं कि पेन के साथ साथ ऐसा लगता है पैर भर रहा है बहुत जल्दी। तो ये हो गया पहला सिम्टम्स, वही पैर भर जाना। और दर्द रुकने के बाद फिर शुरू हो जाता है, मतलब कि मान लो जैसे हम थोड़ी देर हमने नहीं चला, आराम से आराम मिल गया, उसके बाद हमने running स्टार्ट की, दोबारा से दर्द चालू हो जाता है। ये सिम्टम्स हो जाते हैं हमारे Shin Pain के। घुटने के लिए हम आप ऑलरेडी एक वीडियो बना चुके हैं, फिर भी लेकिन इसमें तो फिर हम इसमें सिर्फ ओवरव्यू देखेंगे, डिटेल में आप वहां देख सकते हो। घुटना जो होता है, पहला रीज़न है यहाँ पे हो जाता है फ्लैट फुट, अगर किसी का है तो उनको प्रॉब्लम हो सकती है। और घुटने के सिम्टम्स क्या होते हैं दर्द के, पहला तो होता है आवाज़ आना, कटकट की आवाज़ आती है। दूसरा हो गया कि स्वेलिंग, स्वेलिंग तो बाद में आती है, थर्ड स्टेज हो जाती है ये। उसके बाद आता है कि जब घुटना होता है तो उसमें दर्द होता है, मतलब जरा सा भी बैठते हैं तो पेन स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये तो हो गए आपके सिम्टम्स। अब पहले ही समझ लो ये होता क्यों है, बस छोटी सी चीज़ हम समझाएंगे वो समझ लो, उसके बाद आपके पूरा ट्रीटमेंट आपको हम यहाँ पे बताने वाले हैं।
देखो, जब भी आप running के लिए कोई भी स्टेप रखते हो तो आपको, जैसे मैंने बताया, आपके हर जॉइंट्स में असर पड़ता है, चाहे वो आपका एंकल हो चाहे वो आपका नी हो। और ये जॉइंट्स पे जब असर पड़ता है तो आपकी बॉडी का वेट बहुत मैटर करता है कि अगर आपकी बॉडी का वेट ज़्यादा है तो हो सकता है आपको प्रॉब्लम ज़्यादा फेस करनी पड़े, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आप कोई भी जूता पहन के किसी का भी घर में, देखो वो दिन चले गए कि कब तुम किसी के भी जूते पहन के, खैर चलो वो टॉपिक अलग हो गया, पहले हम यहाँ आते हैं। तो आप किसी के भी जूते पहन के running करने चले गए, कोई भी जूते पहन के running करने चले गए, तो उससे भी ये पेन स्टार्ट हो सकता है। अगली बात यहाँ पे आती है कि कई बार क्या होता है कि आप हमेशा से ग्राउंड पे running करते रहो, हमेशा आपने मिट्टी वाले ग्राउंड पे running की है, डायरेक्ट आप जंप करते हो रोड पे, तब ये पेन स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं जिनको आपको ध्यान रखना चाहिए। खैर यहाँ पे हम तीन स्टेजेस बता रहे हैं। पहली स्टेज वो है जहाँ पे आपको हल्का हल्का भी पेन महसूस होना स्टार्ट हुआ है, तो इसको इस पे ध्यान देना स्टार्ट कर देना, वरना अगर ये थोड़ा सा डीप चला गया तो फिर तबीयत बिगड़ जाएगी। पहले ट्रीटमेंट जो माइल्ड पेन होता है, मतलब बहुत हल्का पेन होता है जिससे आप दौड़ भी सकते हो, उसमें आपको क्या क्या ध्यान रखना है, वही स्टेज सबसे ज़्यादा क्रूशल होती है। सबसे पहला है आपको कैल्शियम और विटामिन डी का इंटेक अपना देखना पड़ेगा कितना है। कभी कभी क्या होता है कैल्शियम ले ही नहीं रहे होते हो, ठीक है। तो दूध जो लोग नहीं पीते हो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दूध का जो कैल्शियम होता है वो बॉडी बहुत जल्दी एब्जॉर्ब करती है, ठीक है, आपकी बोन्स। तो आपको क्या करना है, दूध तो पीना ही पीना है, और भी कैल्शियम की अगर आपके अंदर ये थोड़ी बहुत भी प्रॉब्लम आ रही तो कैल्शियम विटामिन डी का इंटेक बढ़ा दो। उसके लिए अलग अलग चीज़ें हैं, वो हम आपको बता चुके हैं। पहली बात तो आप धूप में बैठना स्टार्ट कर दो। कैल्शियम के लिए आप अगर बहुत कुछ नहीं मिल रहा है तो कैल्शियम की टैबलेट भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, running के लिए सब चलता है। बाकी अगर आप मल्टीविटामिन ले रहे हो तो फिर ज़रूरत नहीं है। उसके बाद कर चेंज योर शूज़। अगर आपको ये पेन लगातार बना हुआ है, थोड़ा थोड़ा पेन हमेशा हो रहा है, तो आपको जूते बदलने की ज़रूरत है, ठीक है। जूते पे पैसा इन्वेस्ट कर दो। देखो हम हमेशा कहते हैं कि अपने ऊपर पैसा इन्वेस्ट करो। अब एकेडमी की बात यहीं पे फिर आ जाती है कि आजकल देख रहे हो क्या हो रहा है एकेडमी में, अब तो वो हम डिस्कस भी नहीं करना चाहते ना, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो आपको जूते चेंज करने की ज़रूरत है। अगला अगला है यहाँ पे ट्रैक ठीक करें। अगर आप किसी ऐसे ट्रैक पे दौड़ते हो जहाँ पे बहुत अनइवन है, उबड़ खाबड़ है, तो उसको बदलने की ज़रूरत है। आप कहीं पे भी ऐसी जगह running करो जहाँ पे एकदम प्लेन सरफेस आपको मिल जाए, ठीक है। अगला क्या है, अगला है फ्लैट फुट है। अगर अगर आपको भी समझ में आ गया है कि आपका फ्लैट फुट है तो आप बीच में, मतलब सोल आते हैं अलग अलग तरीके के, फ्लैट फुट के लिए भी सोल आता है, तो वो सोल आप परचेज कर लो अमेजोन से, हम लिंक दे देंगे। वो सोल आप अपने जूते में लगाओ और फिर आप running कर सकते हो। इससे आपको पेन में कई हद, काफ़ी हद तक राहत मिलेगी। सारे लिंक हम दे देंगे डिस्क्रिप्शन में। उसके बाद क्या है, मोबिलिटी। मोबिलिटी का मतलब ये होता है कि आप running के पहले तो कर ही रहे हो, ठीक है। देखो running के पहले जो वर्कआउट होता है, जो भी वार्म अप होता है, वो हमने प्रॉपर जो बताया ना, उसमें आपका एंकल, नी, सिन बोन, सारी चीज़ें हमने आपको मोबिलिटी की एक एक्सरसाइज बताई है, जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको ज़रूर देखो, running के पहले ज़रूर करो, इन सब दर्द से कभी पाला नहीं पड़ेगा, ये बता रहे हैं, ठीक है। तो वो पहले फॉलो करना। उसके बाद आता है या हाँ, train your glutes and core, मतलब कि पहले अपने, मतलब जब भी देखो जब running कर रहे हो तो जितना तुम्हारा पैर की पूरी बॉडी इन्वॉल्व है, सबसे ज़्यादा जो इन्वॉल्वमेंट होता है अगर स्ट्रांग नहीं है दो पार्ट, जैसे ग्लूट्स मतलब कि आपके हिप्स, दूसरा पार्ट है आपका कोर पेट। अगर ये दो चीज़ें टाइट नहीं है, मतलब स्ट्रांग नहीं है, मजबूत नहीं है, तो आप running करोगे तो आपके स्टेप जो है वो सही से नहीं रखेंगे, आपका बैलेंस नहीं बनेगा। और जब बैलेंस नहीं बनता है तो वो जो असर आता है वो किस पे आता है, घुटने पे आएगा, नहीं तो आपके एंकल पे आएगा। तो आपको ये करने की जरूरत है कि आप अपने ग्लूट्स, हैमस्ट्रिंग मतलब पैर का अपर पोर्शन जो होता है वो अच्छी तरीके से ट्रेन करो, और पेट बहुत अच्छी तरीके से हफ्ते में कम से कम 3 बार। उसके बाद क्या आता है, add healthy fats. Healthy fats आपके जॉइंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हम हर वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं आजकल। हेल्दी फैट्स के लिए कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास, आप अलसी के बीज खाना स्टार्ट कर दो, 2 चम्मच डेली खाओ और पानी दबा के पियो, आपको अच्छे खासे फैट्स मिल जाएंगे। अगर नहीं लेना है तो आपके पास अगर पैसे हैं इतना तो आप अखरोट भी इस्तेमाल कर सकते हो, बढ़िया हेल्दी फैट्स का ऑप्शन है। नहीं तो अगर कोई नॉन वेजिटेरियन है तो फिश इस्तेमाल कर सकता है, ठीक है। उसके बाद क्या आता है, हम्म, वाटर प्लस सोडियम, मतलब कि यहाँ पे क्या है कि पानी और नमक, पानी का जो घोल होता है, घोल का मतलब ये होता है कि आप न-, पानी गर्म हो रहा है उसी में नमक डाल दो, और running से आने के बाद, अ, थोड़ी देर उस पर पैर डाल के बैठो ताकि रिलैक्स हो जाए। अभी हम बताएंगे, अ, अगले वीडियो में कि ठंडे पानी और गर्म पानी से क्या फ़र्क पड़ता है, ठीक है। उसके बाद आता है कि सरसों के तेल से मसाज। अब देखो ये तो हमने, अ, ये भी हमने कई सारी चीज़ें हमने बार-बार रिपीट की हैं वीडियोस में। सरसों के तेल से मसाज करना बहुत ज़रूरी है, ये आपकी मसल्स को बहुत रिलैक्स देता है, ठीक है। तो जब भी आप धूप में बैठ रहे हो, अब तो सर्दियां हैं, दोपहर में बैठते हो तो कोई नहीं कर रहा है, खुद से ही कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एक दिन हम आपको लाइव करके बताएंगे कैसे करना है आपको, ठीक है। तो सरसों के तेल से आप मसाज करना स्टार्ट कर दो, उससे भी आपको बहुत हद तक रिलीफ मिलेगा, ठीक है। अगली बात यहाँ पे लास्ट है, जो माइल्ड पेन में जब आप हो रहा है तो ये सिम्टम्स हो रहे हैं तो आप ये चीज़ें करने की जरूरत है, वो है पानी। वाटर का इंटेक आपको 3 से 4 लीटर मिनिमम रखना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर वाटर नहीं दोगे बॉडी को तो बॉडी अंदर से ड्राई होने लगती है, आपके लिगामेंट्स में प्रॉब्लम होती है और फिर वो प्रॉब्लम बदतर बनती चली जाती है। तो भैया पानी का जो इंटेक है उसको बहुत अच्छे से ध्यान रखो, 3 से 4 लीटर। अब आते हैं कि पेन थोड़ा सा ज़्यादा स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। पेन पहले माइल्ड था, मतलब कि बिल्कुल हमें समझ में नहीं आ रहा था, हम चल फिर भी ले रहे थे। अब पेन ऐसा हो गया है कि हमें दिक्कत हो रही है हल्की हल्की। तब आपको देखो एक ये फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला हर एक एथलीट को पता होता है, हर एक रनर के पता होता है, राइस का फॉर्मूला। राइस का मतलब क्या होता है, रेस्ट, आइसिंग, और उसके बाद होता है आपका कंप्रेशन और एलिवेट। अब इसमें क्या करना होता है, सबसे पहली चीज़ जो होती है वो होती है रेस्ट। जब भी आपको लेग में कोई भी तरीके का इस तरीके का सीवियर पेन हो रहा हो तो आपको सबसे पहले 2 से 3 दिन का देना है रेस्ट। ये करना पड़ेगा क्योंकि आप बार बार प्रेशर डालोगे, स्वेलिंग है आपको, आपने प्रेशर डाला उसमें और बढ़ेगी, ठीक है। तो पहला काम क्या करना है, रेस्ट करना है। उसके बाद उस पर आइसिंग करनी है 10 से 15 मिनट, और उसके बाद उसमें कॉम्प्रेशन मतलब कुछ बांध लेना है, गर्म पट्टी हो या सॉक्स आते हैं वो कर लेना है। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ हम बात कर लेते हैं, कंप्रेशन के लिए आपके पास गर्म पट्टी होती है, वो इतना असर नहीं करती है, आप Compression Socks मंगा सकते हो। अगर आपके एंकल में है तो केवल एंकल के लिए आता है, और घबराओ मत, बहुत ज़्यादा महंगा नहीं आता, डेढ़ दो सौ रुपये का मिल जाता है। आप एंकल के लिए मंगा सकते हो, नहीं तो फिर वो पूरा घुटनों तक के लिए आता है, मतलब घुटने तो नहीं, लेकिन हाँ आपका जो आ, मतलब पैर है पूरा कवर हो जाता है, सिन बोन तक कवर कर लेता है वो सॉक्स। तीन चार सौ रुपये का आपको वो मिल जाएगा। अगर आपको परचेज करना है तो आप कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में उसके भी लिंक हम दे देंगे, ठीक है। तो उससे क्या होगा, आपको एक अच्छी खासी गर्माहट मिलती रहेगी, जिससे कि हो सकता है आपकी स्वेलिंग कम हो जाए, आप इंजरी से बचे रहो। उसके बाद एलिवेट का मतलब ये होता है कि आपकी बॉडी जब पैर, मतलब आप सीधे लेटे हो तो आपके पैर आपके चेस्ट से थोड़ा सा ऊपर होने चाहिए। तो रात में सोते हो, सिंपल सा फंडा है, एक तकिया दो तीन रख लो पैर के नीचे और पैर को थोड़ा सा आपको इंक्लाइन मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आपको काम करना है। अब भैया यहाँ के बाद अगर कोई प्रॉब्लम होती है, यहाँ के बाद प्रॉब्लम कब होती है, कोई दर्द अगर पाँच दिन से ज़्यादा बना हुआ है, ध्यान से समझना, कोई भी दर्द अगर पाँच दिन से ज़्यादा बना हुआ है, आपने ये सब चीज़ें कर ली, उसके बाद भी अगर दर्द बना हुआ है तो हो सकता है कि ये फ्रैक्चर्स की स्टेज हो, हो सकता है कि लिगामेंट्स टीयर का प्रॉब्लम हो, कुछ भी इस तरीके का हो सकता है। तो इस कंडीशन में आपको डॉक्टर के अलावा कोई सलाह नहीं दे पाएगा और डॉक्टर जो कहता है वो मानना पड़ेगा, ठीक है, वो उसकी एडवाइस माननी पड़ेगी। वरना अगर उन सबसे बचना चाहते हो तो अभी ये सब चीज़ें फॉलो करना चालू कर देना, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है, हर एक पॉइंट को समझना पड़ता है कि कितना आपके लिए हेल्पफुल है, ठीक है। तो डॉक्टर के पास ना जाना पड़े उससे पहले इन सब पॉइंट्स को फॉलो करना स्टार्ट कर दो। कल फिर मिलते हैं आपका किसी एक और इंजरी कहें, भगवान न करे कभी इंजरी हो यार, लेकिन ये जो स्पोर्ट्स होते हैं इनमें इंजरी नॉर्मल सी चीज़ है, ठीक है। तो कुछ ऐसे जो आपके अंदर जो सवाल होंगे उनके ऊपर हम एक वीडियो लेके आएंगे। अच्छा, लास्ट में एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, देखो आपने देखा होगा कि हमने कभी किसी एकेडमी के खिलाफ या किसी के भी खिलाफ हम कभी, अभी बीच में बहुत सारी कंट्रोवर्सी हुई, हम चाहते तो व्यूज़ कमाने के लिए उन सब पे वीडियो बना सकते थे, लेकिन हमें वो चीज़ें पसंद नहीं है, क्योंकि हमें पता है जो लोग आज वीडियोस बना रहे हैं वो कल जाके उन्हीं के साथ मिल जाएंगे। हम ये कह रहे हैं सिर्फ कि इसमें घाटा किसी का नहीं है, घाटा सिर्फ आप लोगों का है, घाटा सिर्फ उनका है जिनके दम पे ये लोग एकेडमी चला रहे हैं, जिनकी वजह से पैसा इतना कमा रहे हैं, ठीक है। अब उसमें हमें दिक्कत नहीं, पैसा कमाओ कोई दिक्कत नहीं, लड़के भर्ती हो रहे हैं अच्छी बात है, लेकिन आप वहाँ इंटरटेनमेंट करने नहीं जा रहे हो, ठीक है। हमें भी पता है वीडियोस कैसे बनते हैं, बच्चों को कैसे लाइन में खड़ा करके तीन तीन बार खड़ा करके वीडियो बनाया जाता है, तो आप वहाँ एक्टर बनने नहीं गए हो। अगर किसी भी एकेडमी में इस तरीके का आप देखते हो कि आपको सिर्फ वीडियो बनाने के लिए दिन रात इधर उधर भगाया जा रहा है या कुछ भी, छोड़ दो एकेडमी तुरंत, ठीक है। अभी आपके लिए आपका फ्यूचर इंपॉर्टेंट है, वरना ये लोग लाखों छाप रहे हैं और सिर्फ इस नाम पे कि किसानों के बेटे हैं तो पैसा नहीं ले रहे हैं, ये वो फलाना ढिमकाना, ये सब इमोशनल जो अत्याचार होता है ये करने के बाद फिर तुम लोगों की मत पड़ो इंटरटेनमेंट में, ठीक है। मेरा कुछ नहीं जाएगा यार, हम तो वीडियो जो बना रहे हैं हम डेली बनाएंगे और इसी तरीके से वीडियो बनाएंगे और जेन्युइन तरीके से पैसा कमाएंगे, ये भी बोलते हैं, बिल्कुल जेन्युइन तरीके से, बिना किसी का एक परसेंट लॉस किए। चलो कल फिर मिलते हैं, बाकी कुल तुम लोग खुद समझदार हो। जय हिंद, जय भारत।